नमस्कार संजु के किचन में आप सभी लोगों का स्वागत है आज हम बहुत टेस्टी ही मिठाई बनाने वाली हूं मिठाई भी है नास्ता भी है जो भी आप नाम दें इसे नाम दे सकते हैं यह हमने मावा ले लिया है मावा हमारा मलाई का मावा है जो हम लोग मलाई इस्टो यह दला उन्यावा लोगी ची अदिक हश्च मेंना बेड़ना बंजाता। यह देखिए और सुप dat सुप सीफेट उन्यां विल लोगर। चीने में भाला के चोचशने की याधरिक श क्याओंवा बंख़ें और इकशने कर्साय कुते। कि ने जिसलिए स्टार्ट करती हैं ये पिश लिया उति दिन सामाल ले लिया है कि ये सांट से कम ज़्यादा ले सकती है नर्यालब सबाद सब्सक्राइब आर पूस्थी भी ये नार्यल महीन वंअला ग्रेटर से ग्रेट कर लिया है यह हमारा खोया है मावा अपनी हिसाब से कंचलर है और यह 200 गराम हमारा मैदा है अब इन सर्वी चीजों को हम आपस में मिलाते हैं करते हैं कि इसमें ऑई हम नहीं डालेंगे मावा डाल रहें हैं तो मिक्स करके हां से मिक्स करेंगे और यह थोड़े से सबेद दिल है यह भी आपके पास हैं तो डालीय नहीं है तो में डालिये, मैं डाल दी तու मेरे पास था मिला आप्स किया अच्छ लेब है कि यह और dayd यह देखे इस तरह से हमने मिला लिया है, हो गया इसमें पानी डालेंगे बहुत ही कम पानी डाले क्योंकि चीनी है इसमें न तो ये पानी बहुत जल्दी गिला हो जाहेगा मिलाते भी इस तरह से देखें जैसे हम आटा गुठते हैं उसी तरह से अच्छा सहम इस कड़ों त्यार करें लेखें बहुत एक ही चंबाचमने पानी डाला है बहुत नमसा हो गया है देखें मसल मसल के त्यार कर लेंगे और हाथ में घी लगा के अच्छा सेव देखते हुए हम इने बनाएंगे इस तरह से हमको डो तयार करना है इसका यह हमारा डो रखा है हम किसी भी सेव में इससे बना सकते हैं थोड़ा सा डो ठाएंगे ऐसे नंबा नंबा सा करके इस तरह से बना सकते हैं और या फिर रहुं एक चखले पे खूब लंबा सा बना में के चाकू से कटके इस तरह से बना सकते हैं और हलका संस्धी पीसर की तरह बना सकते हैं को lira इस तरह से बहुत टेश्टी लगते हैं इसी तरह से बना के त्यार कर लेते हैं इधर हमारा कड़ाई में तेल गरम हो रहा है तेल हमारा हाई गरम नहीं होना चाहिए लोबी नहीं गरम होना चाहिए तेल एह अब थोड़ा से अमने चाहिए पर मोटं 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 सा देखे है इतना मोटं मट noisy आखकु सभी आहिए दे ना चातते है यह अब नुट पारा के सब देना चा थे तो ननके पारा क देजिए बर्फिक देना चाहिए वेलोन देशने टो с हाभि पेक अ शोकार मेरा हाए कि यह देखिए कि यह सब भी बना के हमने त्यार कर लिया देखिए इस तरही किसे एक डाल के देखते हैं तेल कैसा गरम है टवात्या टेल अच्या गरम है डालते है इसमे तेल आज कट कि अम से उस में छक्षार लाटल है फिक ऩो च़ंद को ट्रे भी बनाना इस इसमें विए त्रेस्ची पाल देते जो पक गए हैं उन्हें पलड़ देती हूं इस तरह से यह देखिए पक रहे हैं एक तरफ से रेड हो गये हैं गोल्डन यह देखिए अब इन्हें हम निकाल लेते हैं बहुत ही आसानी से निकालेंगे अभी मुलाइम है न इसमें मावा पड़ा है और निकलने के बाद जबी चल्ग बिष्ट वूंगे land užटी है का है हूं मिज़ेंगे देखिए और फृथ निकालेंगे जो इसमें इस्टरा और होगा उस स्टेकाश लगा वापत इस तरह से निकालेंगे छे मंगोत सब्ढ़ा है अचे पतार के तयार कर लेते हैं यह हमने जो मलाई मावा की रेस्पी बनाई थी, वो बहुत पंके त्याग हो गई है, यह देखिए, यह ऐसी रेस्पी है, यह आप इसे डिपर में भरके खा सकते हैं, कापी दिन तक एक ख़राम में भी यह ड्राइ रेस्पी है, यह कुछ इस तरीके से ही, और कुछ इस तरीक बने हुए है, आप भी इस तरह से बनाईए, एक बाजे में ट्राइ कीजिएगा, अगर मेरी बेडियो पर्षंद आती है, तो लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, फैमले दोस्तों के साथ सेब कीजिएगा, बनाईए, खाईए, मौच करिए, धनिवा गरत asked, उ आप कीजिए दुए एक्रणिए थाए, जड़कात कीजिएगा, झानियी जाता याटीजिए, अजए धनिवा लिए, यहेाग A皆さん, अजए चैनल के साथ से एकफया, तो भी होताना है, पन्साना है सेगब करताव से कीजिएगा, खार भी है, वहते हैं डिएवा कीज